नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग crescenteducationclasses में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, विधानसभा की भर्तियों को रद्द कर दिया गया है। विधानसभा स्पीकर ऋतु खंडूड़ी ने एक ऐतिहासिक फैसला लेते हुए 2015 के बाद की जितनी भी भर्तियाँ की गई थी, 288 को लिए एडॉक पर भर्तियाँ की गई थी, इन सभी को निरस्त कर दिया गया है क्योंकि इसमें कोई भी नियम का पालन नहीं हुआ था। अभी जाँच समिति ने अपनी रिपोर्ट दी थी 20 दिन के अंदर और इस रिपोर्ट में भी यही आ, सुनने में आया है कि इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भाई कोई भी नियम नहीं रख, बिना नियमों के भर्ती की गई, कोई समिति नहीं बनाई गई और इन लोगों का चयन कर दिया गया केवल एक पत्र के आधार पर, तो इनको निरस्त किया गया। इसके अलावा जो 32 पदों पर विधानसभा में कुछ पोस्ट निकली थी और उनका पेपर भी हो गया था, उसको भी निरस्त कर दिया गया है। इसके अलावा भर्तियों में पहले शुल्क देने वाले अब निःशुल्क, कहने का मतलब है कि ukpsc अब जो नया विज्ञापन जारी करेगा तो इसमें जिन्होंने पहले शुल्क दिया था uksssc में फॉर्म भरते वक्त, तो अब उनको इस फॉर्म में कोई भी शुल्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जो नए कैंडिडेट्स हैं उनको शुल्क देना पड़ेगा। क्योंकि कल बात चल रही थी कि निःशुल्क होगा सबका सब, मतलब कि जो नए कैंडिडेट्स हैं वो भी निःशुल्क भर पाएँगे, लेकिन अब उनसे शुल्क लिया जाएगा, लेकिन जिन्होंने पहले शुल्क दिया होगा उनको दोबारा शुल्क देना नहीं पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़, उत्तराखंड पीसीएस में 2638 और अभ्यर्थियों को मौका मिल चुका है। देखिए लगातार पीसीएस की भर्ती भी विवादों में है, इसमें लगातार एक के बाद एक कट ऑफ क्या हो रही है, इनकी चेंज होती जा रही है। पहले 94 थी, अब बाद में 91 कर दी, तो एक एक करके उत्तराखंड हाईकोर्ट के आदेश के बाद 2638 अभ्यर्थियों को और मौका मिला क्योंकि कट ऑफ नीचे चली गई है। इसके बारे में भी बात करेंगे। और 26 से दोस्तों नई शिक्षा नीति उच्च शिक्षा में भी लागू हो जाएगी, केंद्रीय शिक्षा मंत्री इसको लागू करेंगे। और महिला आरक्षण में अब सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला सरकार ने ले लिया है, इसमें मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने हामी कर दी है। अब एक अध्यादेश के संग महिला आरक्षण में सुप्रीम कोर्ट जाएगी सरकार। और इसके अलावा एलटी कोर्ट केस को लेकर क्या अपडेट है इसके बारे में जानेंगे डिटेल में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ में देखिए, बैकडोर नियुक्तियाँ अवैध घोषित, कांग्रेस और भाजपा आरएसएस नेताओं के चहेतों की 250 नौकरी की नौकरियाँ जाएँगी। 288 दोस्तों कुल है ये पद। और ऐतिहासिक विधानसभा की भर्तियाँ दोस्तों रद्द कर दी गई हैं। 150 भर्तियाँ हुई थी गोविंद कुंजवाल के समय पे, 78 भर्तियाँ प्रेमचंद्र अग्रवाल के समय पे, ठीक है। ये सारी भर्तियों को दोस्तों निरस्त कर दिया गया क्योंकि ये निरम, नियम विरुद्ध हुई थी भर्तियाँ। और इसके अलावा देखिए उपनल से भी 22 भर्तियाँ की गई थी, इनको भी निरस्त कर दिया गया है, ठीक है। 32 विधानसभा की जो भर्तियाँ हुई थी जिनका पेपर भी हुआ था उसको भी निरस्त यहाँ पर कर दिया गया है, ठीक है। और इसके अलावा जो विधानसभा सचिव हैं इनको भी अनियमितता में सस्पेंड कर दिया गया है। देखिए आप यहाँ पर देखिए 2014 में शोध अफसर के रूप में इन्होंने नियुक्ति पाई थी और इसके अलावा फिर 2015 में वरिष्ठ शोध अधिकारी बन गए, 2018 में मुख्य बन गए, 2021 में इनको तीन-तीन प्रमोशन मिल गए भाई, संयुक्त सचिव बने, अपर सचिव बने और सचिव के पद पे, मतलब सचिव वित्त के पद पर ये पहुँच गए थे। तो मतलब इतनी लगातार इनकी प्रमोशन हुआ, तो ये भी मतलब सबसे ज़्यादा अनियमितता में इनको सस्पेंड किया गया है। तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। आप देखते हैं कि इसमें आगे ये प्रस्ताव अभी फ़िलहाल दोस्तों बना के भेजा गया है सरकार को विधानसभा स्पीकर के द्वारा। अब इसमें सरकार क्या कदम उठाती है ये दोस्तों देखना इम्पोर्टेंट रहेगा। तो भर्तियाँ रद्द करने का प्रस्ताव को सीएम की मंजूरी अभी फ़िलहाल कह रहे हैं कि सीएम की ने मंजूरी दे दी है। अब देखते हैं कि इस पर आदेश कितने जल्दी आता है। इसके बाद दोस्तों केंद्रीय शिक्षा मंत्री 26 को करेंगे उच्च शिक्षा में एनईपी की शुरुआत, न्यू एजुकेशन पॉलिसी की शुरुआत होने वाली है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान है। 26 सितंबर को मुख्यमंत्री आवास स्थित मुख्य सेवक सदन में आयोजित कार्यक्रम में उच्च शिक्षा एनईपी 2020 का विधिवत शुरुआत करेंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्री इसी दिन एनआईटी श्रीनगर गढ़वाल के दीक्षांत समारोह में भी प्रतिभाग लेंगे। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है दोस्तों कि आपकी उच्च शिक्षा में भी 26 सितंबर से दोस्तों न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ है भाई, महिला क्षैतिज आरक्षण सरकार लाएगी अध्यादेश और सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला अब ले लिया है, ठीक है। तो उच्च स्तरीय बैठक के मंथन के बाद सीएम ने दे दी एसएलपी दायर करने की इजाज़त। अब इसमें अभी बात चल रही थी कि भाई ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, लेकिन फाइनली इन्होंने फैसला ले लिया है कि सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर करेंगे और एक अध्यादेश लाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, प्रदेश सरकार उत्तराखंड को महिलाओं को सरकारी नौकरी व दाखिलों में तीस फीसदी क्षैतिज आरक्षण को बनाए रखने के लिए अध्यादेश लाएगी। साथ ही उच्च न्यायालय में क्षैतिज आरक्षण के शासनादेश पर लगी रोक के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुग्रह याचिका भी डालेगी। अभी अभी तक बात चल रही थी कि क्या करेंगे, एसएलपी डालेंगे, अध्यादेश लाएंगे या क्या करेंगे, या यूपी की तरह जैसे यूपी में हो क्या गया है कि यूपी में पहले यूपी की महिलाओं को आरक्षण था, अब वहाँ पर सभी महिलाओं के लिए क्षैतिज आरक्षण कर दिया गया है, चाहे यूपी की हो चाहे ना हो, महिलाओं के लिए वहाँ पर क्षैतिज आरक्षण कर दिया गया है। तो क्या उत्तराखंड भी इसी तरह का स्टेप बना था? ऐसी अटकलें बीच में चल रही थी, लेकिन अब उत्तराखंड सरकार का रुख साफ है कि वो अब क्या करेंगे, अध्यादेश लाएंगे एंड then उसके बाद ये क्या करेंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। मतलब कि सुप्रीम कोर्ट में ये जो जियो को रोका गया, उत्तराखंड का जो गवर्नमेंट ऑर्डर है, जिस शासनादेश है जिस पर रोक लगाई है उत्तराखंड हाई कोर्ट ने, उसके खिलाफ ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और इसके अलावा पीछे से अध्यादेश भी अपना लेकर आएंगे। अब देखिए दोस्तों, जिन भर्तियों में पहले शुल्क दिया अब उसके आवेदन होंगे निःशुल्क। शासन ने देखिए शासनादेश जारी कर दिया है, नई भर्तियों में लिया जाएगा शुल्क, ठीक है। अभी आयु पे निर्णय नहीं हुआ है। आयु पे निर्णय जैसे हम बात चल रही थी कि भैया उसी डेट से एडवर्टीजमेंट माना जाएगा जिससे जिसमें पहले यूके ट्रिपल एस ने रिलीज़ किया था। तो इसमें क्या है कि जो नए बच्चे हैं उन उनके अंडर एज होने का खतरा थोड़ा सा मंडरा रहा है, क्योंकि वो अगर उसी एज से माना जाएगा तो फिर अगर जो आज मतलब मान लेते हैं कि अगर न्यूनतम आयु 21 साल है तो वो उसको पूरा नहीं करेगा, तो फिर वो उस भर्ती में को नहीं, मतलब उसमें अप्लाई नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसमें अंडर एज होने का खतरा ज़्यादा है, ओवर एज वालों को तो कोई दिक्कत नहीं है, अंडर एज वालों के लिए प्रॉब्लम है। तो इसमें अब देखते हैं कि सरकार का रुख किस तरह से रहता है। तो आयु पर निर्णय जल्दी ही लिया जाएगा। अब शासन ने इस समय फिलहाल शासनादेश जारी कर दिया गया, नई भर्तियों में शुल्क लिया जाएगा। पहले बात चल रही थी कि सबके लिए निःशुल्क रहेगा, लेकिन नई भर्तियों में अब शुल्क लिया जाएगा, जो नए आवेदन आएंगे उनमें शुल्क लिया जाएगा। पुराने आवेदन कहने का मतलब जिन्होंने पहले यूके ट्रिपल एस सी में फॉर्म भरा था तो उनको अब कोई शुल्क नहीं देना होगा। तो जिन उम्मीदवार ने यूके ट्रिपल एस सी की भर्तियों में आवेदन में शुल्क दिया था, अब उन्हें राज्य लोक सेवा आयोग शुल्क नहीं लेगा उनसे uksssc, ठीक है ना। तो केवल नई भर्तियों और नए आवेदकों से ही शुल्क लिया जाएगा और शासन ने शुक्रवार को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। इसके अलावा देखिए उत्तराखंड पीसीएस प्री में 2638 और अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा, ठीक है। आयोग ने रिजल्ट जारी करने के बाद तीसरी बार इसमें संशोधन किया है, ठीक है। और मुख्य परीक्षा भी दोस्तों इन्होंने 12 से 15 नवंबर के बीच में कराए जाने का प्रस्ताव दिया है, ठीक है। अभी इस पर देखिए वैसे देखा जाए तो मुख्य परीक्षा 12 से 15 नवंबर के बीच में हो जाएगी, इसमें काफ़ी संशय बना हुआ है क्योंकि पहले ही देखिए महिला आरक्षण है उसका मामला कोर्ट में चल रहा है, ठीक है। तो उसमें अब देखना है कि क्या रहेगा और जो नए विज्ञापन है वहाँ पर भी महिला आरक्षण का जो पेच है कहीं ना कहीं वो फंसेगा। तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने पीसीएस प्री परीक्षा का एक और अतिरिक्त जारी किया जिसमें 2638 अभ्यर्थियों को मुख्य प्रवेश, अ, परीक्षा का प्रवेश पत्र मिल गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लगातार रिजल्ट में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। देखिए रिजल्ट में क्या हुआ, 26 मई को परीक्षा का रिजल्ट हुआ, 30 मई को लिपिकीय त्रुटि के कारण संशोधित कट ऑफ जारी करते हुए रिजल्ट जारी हुआ, फिर जिसमें चार सौ बावन और अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए। फिर 1 अगस्त को हाईकोर्ट के आदेश पर फिर कट ऑफ बदली, 149 अतिरिक्त अभ्यर्थियों को क्वालिफाई किया गया। फिर 22 सितंबर को हाईकोर्ट के आदेश पर कट ऑफ बदली और 2638 नए अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए चुने गए, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भाई पहले मई के टाइम पे जो डिप्टी कलेक्टर है यानी कि एसडीएम की हम बात करेंगे तो उसकी कट ऑफ 94.0143 थी, फिर अब वो 91 हो गई है, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर ये जनरल की कट ऑफ है, ऐसे सब जगह भी कट ऑफ ये गिर गई है। तो कुल मिला के दो हज़ार छः, तीन हज़ार दो सौ उनचालीस को और अब मतलब अभ्यर्थी को मौका अभी तक फिलहाल मिल चुका है, दो हज़ार छः, छः, दो हज़ार छः सौ अड़तीस और अभ्यर्थियों को मिल चुका है मौका, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों लगातार इनकी कट ऑफ गिरते हुए चली जा रही है। अब दोस्तों हम बात करेंगे एलटी कोर्ट केस को लेकर अपडेट। देखिए ये है रिट पिटीशन 90 2022, ऑनरेबल मनोज कुमार तिवारी जस्टिस हैं जिन्होंने अभी बीच में इस केस की सुनवाई के जज हैं ये, ठीक है, उनके अंडर में ही ये केस की सुनवाई हो रही है। और अभी दोस्तों ये जो 90 2022 वाला मामला है ये है एलटी हिंदी का मामला। तो फिलहाल दोस्तों ये जो मामला है इस मामले में दोस्तों जो सुनवाई है वो इन्होंने यहाँ पर एक ऑर्डर दिया है और ऑर्डर में दोस्तों ये है list this matter along with W P S S तीन सौ आठ दो हज़ार बाईस, ये दोस्तों फिजिकल एजुकेशन वाला केस है। तो चौबीस नौ दो हज़ार बाईस आफ्टर फ्रेश केसेस, मतलब कि दोस्तों आज की डेट है, आज की डेट में दोस्तों इसकी सुनवाई होने वाली है। बहुत महत्वपूर्ण ये सुनवाई हो सकती है क्योंकि अभी इस केसेस पे लगातार सुनवाई हो रही है और ये मुझे लगता है कि अपने अंतिम पड़ाव में और कुछ इंपॉर्टेंट दोस्तों डिसीजन देखने को मिल सकता है अगर आज में सुनवाई होती है, या तो नेक्स्ट हेयरिंग की डेट देंगे, लेकिन नेक्स्ट हेयरिंग हो सकता है कि आपकी फाइनल हेयरिंग हो।
इसमें आप दोस्तों देख सकते हैं डब्ल्यू पी एस एस तीन सौ आठ दो हज़ार बाईस। देखिए यह फिजिकल एजुकेशन है Sunita versus state of Uttarakhand वाला। इसमें देख सकते हैं कि आप 24 सितंबर 2022 दोस्तों इसकी डेट दी गई है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं आपको दूसरा केस दिखाऊं तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं 90 2022 और 24 सितंबर 2022 की दोस्तों डेट दी गई है, यानी कि आज इम्पॉर्टेंट दिन है सुनवाई का। तो आफ्टर फ्रेश केसेस है, देखते हैं कि आज इस केसेस की सुनवाई होती है नहीं होती है। अगर इसमें रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट जानकारी आएगी तो मैं आपको वो प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।